हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? तो मैं आज आप लोग के लिए जो स्टॉक लेके आया वो है Tata Steel BSL Limited. चलिए आइए इस पर कंप्लीट एनालिसिस करते हैं। स्टॉक अभी अंडर वैल्यूड है मुझे ऐसा लगता है, तो क्या मौका है, क्या है इस पर पॉसिबिलिटीज़, चलिए देखते हैं डिटेल में। एक बात कहना चाहूँगा कि एक मेरे व्यूअर हैं चित्रा जी, उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट की थी इसको बनाने के लिए, ठीक है। तो चलिए चित्रा जी देखते हैं क्या इसमें पॉसिबिलिटीज़ बन सकती हैं, ठीक है। उससे पहले एक disclaimer, this video is only for knowledge and education purpose. Stock market investment involves risk. तो कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइस सलाह लीजिए, अपनी खुद की रिसर्च कीजिए, उसके बाद ही कोई इन्वेस्टमेंट कीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए देखते हैं क्या है Tata Steel BSL Limited में, ठीक है फ्रेंड्स। तो जैसा आप लोग को देख के ही पता चल रहा है कि स्टील सेक्टर से बिलोंग करती है और ये प्रोमिनेंट प्लेयर है इंडियन स्टील इंडस्ट्री की, ठीक है। और ये सत्ताईस साल का एक्सपीरियंस है, third largest secondary steel producing company है और इसकी प्रोडक्शन कैपेसिटी है 5.6 मिलियन टन पर एनम। तो बहुत बढ़िया है, इसकी बहुत बड़ा इसका बिजनेस है, ठीक है। और इसको एक्वायर किया था टाटा स्टील ने और फिर ये Tata Steel BSL Limited इसका नाम हो गया, पहले इसका नाम भूषण स्टील लिमिटेड था, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए आगे चलते हैं, देखते हैं और क्या खास बात है। ये देखिए मार्केट कैप देखिए five zero five seven crore का, देखिए करंट प्राइस 46.2 का, ठीक है, हाई 46.8 का, 15.1 का लो, तो अपने हाई के आसपास ट्रेड करता हुआ, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, जब डिप आए थोड़ा कंसोलिडेट हो तब पोजीशन बनाना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है। बाकी अपने फाइनेंशियल एडवाइस सलाह लेके कभी भी पोजीशन बनाए। देखिए बुक वैल्यू 166 का, तो बुक वैल्यू से वन फोर्थ टाइम नीचे ये ट्रेड कर रहा है, तो अभी सस्ते मिल रहा है। इंट्रिंसिक वैल्यू 104 का, तो इससे भी काफ़ी नीचे है। स्टॉक भी देखिए कितना बढ़िया 8.27 का, इंडस्ट्री भी देखिए 24.6 का, तो अगर आप ये देखते हैं तो भी लगता है स्टॉक अभी अंडर वैल्यूड है, अंडर वैल्यूड है, ठीक है। इसके हिसाब से प्राइस कम से कम दो सौ रुपये के आसपास होनी चाहिए। चलिए अच्छी बात है, आगे देखते हैं। देखिए रिजर्व्स बहुत तगड़े हैं इसके seventeen thousand nine fifty nine crore का, और ये डेट इज़ फिफ्टीन थाउजेंड, तो डेट भी अच्छा खासा है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। तो इसीलिए डेट अच्छा खासा है, तो ये बट फिर भी रिजर्व के कंपैरिजन में कम है, इसीलिए डेट टू इक्विटी 0.88। आगे देखते हैं, देखिए प्रमोटर्स होल्डिंग देखिए बहुत अच्छी 72.6% की प्रमोटर होल्डिंग है, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें पॉजिटिव है स्टॉक के बारे में। एक जो नेगेटिव चीज़ है वो ये है कि डेट है थोड़ा, बट डेट भी ठीक है, रिजर्व्स के कंपैरिजन में डेट भी कम है, ठीक है। 19.4% का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन। देखिए एक और चीज़, आर ओ सी कम है two point one six percent का, और return on equity minus four percent का। बट चलिए देखते हैं आर ओ सी और आर ओ ई का क्या है इसमें, ठीक है। चलिए देखिए किस तरीके से स्टॉक ने हाई बनाया, अपने हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो डिप आने दीजिए, कंसोलिडेट होने दीजिए, मुझे ऐसा लगता है। बाकी देखते हैं किस तरह से मोमेंटम रहा है तक, ठीक है। ये देखिए स्टॉक बहुत हाई रेट पे पहले कभी ट्रेड करता था, ये जो ट्रेड करता था करीब साढ़े चार सौ करोड़, सॉरी साढ़े चार सौ रुपये पे ट्रेड करता था, अभी छियालीस रुपये, तो बहुत सस्ते मिल रहा है फ्रेंड्स। ये चीज़ बिल्कुल ध्यान रखिएगा, बहुत हाई रेट वैल्यू पे ट्रेड करता था। अभी जैसे फिर से कंपनी अगर अच्छा करती है, ये देखिए जब टाटा स्टील ने मुझे लग रहा है एक्वायर किया होगा, डेट बहुत ज़्यादा हो गए होंगे, तो उसके बाद मुझे लग रहा है फिर ये कंपनी ने इस वजह से यहाँ पे, नहीं तो पहले ये कंपनी की हालत बहुत अच्छी थी, अब मुझे लगता है फिर डेफिनेटली इम्प्रूव डेफिनेटली करेगा, क्योंकि Tata Steel, टाटा का नाम ही बहुत अच्छा है, वो लोग बहुत इसके मंझे हुए खिलाड़ी हैं इस सेक्टर के, ठीक है, इस बिज़नेस के। देखिए, ये देखिए क्वार्टरली रिजल्ट देखिए किस तरीके से इनका बहुत तगड़ा बिजनेस रहा है, चार हज़ार करोड़, पाँच हज़ार करोड़ का इनका बिजनेस रहता है, तो एक बहुत बड़ा वॉल्यूम है, इस चीज़ को बिल्कुल ध्यान रखिएगा। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट बहुत अच्छे जनरेट कर लेते हैं। जो थोड़ी सी इशू है वो है इंटरेस्ट पोर्शन देखिए है इनका, डेप्रिसिएशन लग रहा है, ठीक है, पर डेप्रिसिएशन ठीक है, वो अभी कंपनी थोड़ी सी पुरानी अगर होती है जब, तो उसके बाद उसमें वैल्यू जो कैपिटल इक्विपमेंट है उन सब में डेप्रिशिएट होता है, चीज़ें बाकी ऐसे डेप्रिशिएट होती हैं, तो उस चीज़ को उतना ज़्यादा मत कंसिडर कीजिए, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता उससे उतना ज़्यादा। चलिए नेट प्रॉफिट देखिए, हाँ फ़र्क पड़ता है थोड़ा बहुत, बट फिर भी उसको उतना कंसिडर मत कीजिएगा। नेट प्रॉफिट देखिए 913 करोड़ का यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट जो आया है, तो ये देखिए कुछ टाइम से ये बढ़िया इनका नेट प्रॉफिट आ रहा है। तो देखिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी, अगर आप इस चीज़ को देखिए तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी बन सकती है, ठीक है। हालांकि यहाँ पे इक्कीस सौ करोड़ का इन लोग का इनका ऑलरेडी रहा है नेट प्रॉफिट पर, हाँ नेट प्रॉफिट यहाँ पे रहा है, ठीक है। पर देखिए अभी फिर से इसमें तेज़ी आई है, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं, सेल्स में आ जाइए, कंसोलिडेटेड चार हज़ार पाँच हज़ार करोड़ का सेल्स से बढ़ते हुए ये हो गया अट्ठारह हज़ार बीस हज़ार करोड़, तो फोर टाइम्स फाइव टाइम्स ये हो गया, ये बहुत बढ़िया बात और बहुत बड़ा वॉल्यूम है, ये ध्यान रखिएगा। ऑपरेटिंग प्रॉफिट एक हज़ार से तीन हज़ार तो थ्री एक्स, और यहाँ पे देखिए अदर इनकम इनका है तीन चार हज़ार करोड़ का अदर इनकम यहाँ पे कम है, बट यहाँ देखिए इंटरेस्ट पोर्शन है इनका अच्छा खासा, और ये देखिए डेप्रिशिएशन बहुत अच्छा, डेप्रिशिएटिंग जो एसेट है उसकी वैल्यू भी है यहाँ पे, तो इसको उतना कंसिडर मत कीजिए, बट फिर भी चलिए देखते हैं कि नेट प्रॉफिट कितना। नेट प्रॉफिट देखिए यहाँ पे नेगेटिव नेगेटिव आ रहा था, बट उसके बाद मुझे लग रहा है ये एक्विजिशन के बाद अभी यहाँ इन लोगों ने एक अच्छा प्रॉफिट दिखाया 611 करोड़ का, यहाँ पे हालांकि 1700 करोड़ का था, पर ये जो नेगेटिव आया इस वजह से R O C R O E आप लोग को जो कम देखने को मिला वो ये था, बट देखिए अब ये डेफिनेटली इंप्रूव कर जाएगा, ठीक है, इस चीज़ को बिल्कुल ध्यान रखिएगा। तो छियालीस रुपये पे ट्रेड कर रहा है, इस चीज़ को तो बिल्कुल ध्यान रखिएगा, उस हिसाब से स्टॉक अभी अंडर वैल्यूड है। 1995 का इसका रिजर्व्स था जो कि बढ़ते हुए सत्रह हज़ार करोड़ हो गया, बहुत तेज़ी से करीब टेन एक्स हो गया है रिजर्व्स। और इवन बोरोइंग्स इसकी देखिए बोरोइंग्स करीब पैंतालीस पचास हज़ार करोड़ थी, ये पंद्रह हज़ार करोड़ हो गई है, ठीक है। तो एक कंपनी में मुझे लगता है इसका फ्यूचर अच्छा हो सकता है काफ़ी, इनको परफॉर्म अगर इस तरीके से करते रहे तो मुझे लगता है डेट वगैरह भी ये लोग जिस तरीके से कम कर रहे हैं, देखिए पैंतालीस हज़ार पचास हज़ार करोड़ से डेट पंद्रह हज़ार करोड़ हो गया, तो वो एक बहुत पॉजिटिव चीज़ है। तो मैनेजमेंट अब जो आ गई है मुझे लग रहा है एक अच्छे तरीके से इसमें काम करती है, तो ये बहुत अच्छा स्टॉक ये अच्छा परफॉर्म कर सकता है, ठीक है। यहाँ देखिए दस ग्यारह परसेंट का था, यहाँ पे कम हुआ है, बट वो मैंने आप लोगों को बताया क्या रीज़न है, ये डेफिनेटली इंप्रूव करेगा इस साल।
आरओसी वगैरह। प्रमोटर होल्डिंग देखिए अच्छा है seventy two seventy three percent का। F I D S की भी होल्डिंग है इसमें अच्छी खासी। पब्लिक की होल्डिंग उन्नीस परसेंट पर आम जनता के पास करीब है सत्रह सोलह परसेंट की होल्डिंग आम जनता के पास है, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए ये था Tata Steel B S L limited. देखिए बहुत बड़ा वॉल्यूम है इनका, बहुत बड़ा बिजनेस है इनका, ठीक है। तो इस हिसाब से मुझे लगता है फ्यूचर इसका अच्छा हो सकता है। ये देखिए, ये सब देखिए, जैसे स्टील प्रोडक्शन का जो थर्ड ये कह रहे हैं third largest secondary steel producing company है, तो इन सब चीज़ों को ध्यान रखिए। अभी बहुत अच्छे रेट में मिल, मिल रहा है, मुझे ऐसा लगता है आगे चल के इसका फ्यूचर अच्छा हो सकता है बहुत, लेकिन ये अभी क्या अपने हाई के पास ट्रेड कर रहा है, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। बाकी पोजीशन कभी भी अपने फाइनेंशियल एडवाइस सलाह लेके कभी भी पोजीशन बनाइए तो ये कभी भी, और अपनी रिसर्च ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। बाकी ये सब चीज़ें डेफिनेटली इंप्रूव हो जाएंगी मुझे ऐसा लगता है इस साल। अगर लगातार अगर ये लोग अच्छे से बिज़नेस इनका रहा तो फिर ये बहुत और अच्छा हो सकता है, ठीक है। बाकी बहुत बड़ी कंपनी है, बहुत अच्छे रेट में मिल रहा है। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे मुझे मोटिवेशन दीजिए कि इस तरह के वीडियो मैं आप लोगों के लिए अच्छे अच्छे स्टॉक्स चुन चुन के लाता रहूँ, अच्छे अच्छे वीडियोज़ बनाता रहूँ, ठीक है। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much for watching this video. Thank you so much.